हेलो दोस्तों, कैसे हैं? preposition के इस सेक्शंस में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं preposition का एक नया सेट। दोस्त, जैसा कि आप आपको बता चुके हैं, आप पिछले वीडियो में देखे भी होंगे कि हम लोग Prepositions का नया सेट लेकर चल रहे हैं, जिसमें कुछ Prepositions का सेट बना रहे हैं हम लोग, जिसमें दो तीन Prepositions हैं। हम लोग जो मिलता जुलता है या फिर ठीक अपोजिट है, कुछ ऐसा हम लोग Prepositions को लेकर बना रहे हैं जिससे कि हम लोग को यूज़ करना और याद रखना ज़्यादा आसान हो जाता है। हम लोग कोई चीज़ को तभी याद रख पाते हैं जब या तो वो ज़रूरत ज़्यादा अच्छा हो या फिर नहीं तो बिल्कुल ही अपोजिट हो। ठीक है, सुंदर और कुरूप याद रखना ज़्यादा आसान है। जब दो सुंदर लोग होंगे तो याद करना थोड़ा मुश्किल है, पहचानना मुश्किल है, याद रखना मुश्किल है दोस्त। इसलिए हम लोग ऐसा सेट बनाकर पढ़ रहे हैं ताकि जो हम लोग पढ़ें उसको ज़्यादा दिनों तक रिटेन कर सकें। ये हम लोगों का प्राइम गोल है दोस्त। अब हम लोग क्या कर रहे हैं इसमें कि हम लोग सेट बनाकर पढ़ रहे हैं, तैयारी हो रही है हमारी एग्ज़ाम की, और अकॉर्डिंगली फिर हम लोग इसका प्रैक्टिस सेशन में आ जाएंगे दोस्त। फिर बहुत सारा हम लोग प्रैक्टिस करेंगे Prepositions का फिल करके, वो भी हम लोग अपना वीडियो लाएंगे दोस्त। आज हम लोग पढ़ते हैं इसमें एबव, ओवर और अंडर का। दोस्त, इसके पहले का वीडियो में हम लोग बहुत सारा Prepositions के बारे में पढ़े होंगे, ठीक है, उसका आप आई बटन में देख लेंगे और आप वीडियो को चेक कर सकते हैं दोस्त। सीखेंगे, ज़्यादा मज़ा आएगा। चलिए, यहाँ पर हम लोग क्या देखते हैं एबव, ओवर एंड अंडर के बारे में। देखिए दोस्त, एबव और ओवर जो होता है दोनों ऊपर के लिए इस्तेमाल कर होता है, हमसे ऊपर, और अंडर का इस्तेमाल कैसे होता है, नीचे के लिए, नीचे। आप याद होगा पिछले वीडियो में हम लोग पढ़े थे कि beneath और underneath ये सब लिटरेचर में इस्तेमाल होता है, उसके जगह पर हम लोग अंडर का इस्तेमाल कर लेते हैं, नीचे, किसी चीज़ के नीचे के लिए हम लोग अंडर का इस्तेमाल करते हैं। पहले हम लोग beneath का इस्तेमाल भी करते थे, लेकिन अभी हम लोग अंडर का इस्तेमाल कर रहे हैं। एबव और ओवर का इस्तेमाल कैसे करते हैं, ऊपर के लिए, सर से ऊपर के लिए। कभी-कभी क्या हो जाता है ना दोस्त कि एबव का इस्तेमाल तो हम ऊपर के लिए कर लेते हैं, लेकिन ओवर का इस्तेमाल कभी-कभी सरफेस से टच हुआ भी हम लोग पकड़ते हैं और कभी-कभी इससे ऊपर हुआ भी पकड़ते हैं, दोनों पकड़ लेते हैं इससे हम। अब डिपेंड करता है आप उसको कैसे यूज कर रहे हैं, ठीक है। जैसे the plane is flying above the cloud, ये जो हवाई जहाज है कहां उड़ रहा है, बादलों के ऊपर, बादलों के ऊपर हवाई जहाज उड़ रहा है। यहां पर अबव।
The applicants should be above the age of 20। जो एप्लीकेंट मतलब क्या होता है? आ, मतलब जो आ, आवेदक, सॉरी हाँ आवेदक, आवेदक जो होते हैं, आवेदक कैसा होना चाहिए? उनका 20 साल से ऊपर का एज होना चाहिए, तभी वो किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, otherwise he is not fit for that post. Okay, तो applicant should be above the age of 20, 20 साल से ऊपर का समय का पता चल रहा है, देख रहे हैं यहां पर अबव से समय का पता चल रहा है और यहां पर अबव से पोजीशन का पता चल रहा है, देख रहे हैं दोस्त, यही हम लोग की स्पेशलिटी है हमारे Prepositions की। The sword was hanging above his head, जो तलवार है उसके गले के ऊपर लटकी हुई है, चिपकी हुई नहीं है, उसके ऊपर है, ताकि अब बोले तो टक साफ है ना दोस्त। स्प्रेड यहां पर भी हो गया, जो हमारे सर से ऊपर है, it is not touched at all to the neck. Spread a cloth over the table, इस कपड़े को जो टेबल क्लोथ होता है उसको टेबल के ऊपर फैला दीजिए, बिछा दीजिए। तो कैसे बिछेगा, कैसे फैलाएंगे हम लोग? टेबल में चिपकेगा कि टेबल से अलग रहेगा? Definitely it will touch the table. So over का यहां यूज कैसे कर रहे हैं? जो टेबल पे टच हो, टेबल क्लॉथ क्या होगा? टेबल से टच होगा। तो यहां पर सटा हुआ का बोध हो रहा है दोस्त, ओवर है बट टच्ड है। He put his hand over her mouth to stop her screaming. उसने क्या करा, यहां पर देखिए ओवर क्या है, मुंह के ऊपर। I have touched my hand to her face, to her mouth. He put his hand over her mouth, उसने क्या करा, उसके मुंह पे हाथ रख दिया। क्यों रखा भाई? टू स्टॉप हर स्क्रीमिंग, ताकि वो ना चिल्लाए। चिल्लाने से रोकने के लिए उसने उसके मुंह पर हाथ रख दिया। ठीक है, तो यहां पर ये क्या है, टच्ड है, उसने उसके मुंह पे हाथ रखा, मतलब something like this. There was an umbrella over her head. यहां पर ओवर का मतलब क्या हो गया, अम्ब्रेला कहाँ है, हम लोग ऐसे अम्ब्रेला पकड़ते हैं जनरली, तो अम्ब्रेला क्या होता है, ना हमसे टच होता है ना हमसे बहुत ज़्यादा दूर होता है, अप्रॉक्सीमेटली हमारे सर के ठीक ऊपर होता है, थोड़ा सा ऊपर, मतलब समथिंग लाइक दिस, ऐसे। तो there was an umbrella over her head, umbrella जो है कहां पर है, उसके सर के ऊपर है। यहां देखिए थोड़ा सा ऊपर, इसमें टच था, इसमें थोड़ा सा ऊपर हुआ। There was bridge over the river, ये ब्रिज कहां पर है भैया, ये ब्रिज कहां पर है, रिवर के ऊपर है, नदी के ऊपर। हम लोग क्या करते हैं, ब्रिज बनाते हैं, पुलिया बनाते हैं, पुल बनाते हैं दोस्त। छोटा रहता है तो पुलिया बोलते हैं, बड़ा रहता है तो पुल बोलते हैं।
I stayed there over year. अब देखिए यहाँ ओवर से समय का पता चल रहा है, देखिए ध्यान से देखिए, यहाँ से हम लोग को पोजीशन का पता चला कि ये ब्रिज कहाँ पर है, नदी के ऊपर है। पता चल रहा है ना इसकी स्थिति कहाँ है, नदी को ऐसे क्रॉस कर रही है। I stayed there over year मतलब मैं वहाँ एक साल से ज्यादा रुका। देखिए टाइम भी पता चल गया, ओवर ईयर एक साल से ज्यादा। I stayed there over year. The cat was under the table. Under the table means what? Table के नीचे। The cat was under the table. बिल्ली कहाँ थी? टेबल के नीचे। I have staff of 20 working under me. मतलब मेरे पास कितने हैं? 20 लोगों का स्टाफ है, एक समूह है जो कि मेरे नीचे काम कर रहा है। मतलब क्या मेरे पैरों के नीचे? नो नो, मतलब मेरे कंट्रोल में, मतलब 20 लोगों को हम लीड कर रहे हैं। I may be a team leader, I may be a owner, I may be a proprietor, कुछ भी हो सकता है। क्या है कि वो मेरे नीचे वो लोग काम कर रहे हैं, ठीक है, under me. And then his case is under consideration. अब यहाँ पर देखिए ये क्या है, उसका जो केस है वो अंडर कंसिडरेशन है, मतलब क्या है, विचाराधीन है। मतलब जज के पास कोई केस होगा, कोई सिस्टम होगा, या पुलिस के पास कोई केस होगा, या किसी टीचर के पास आपका कोई प्रॉब्लम होगा, वो टीचर तो उस वक्त ही उस वक्त तो सॉल्व नहीं कर देंगे, हाँ उस पर उनका ध्यान होगा जिसको कि वो सॉर्ट आउट कर देंगे। कोई पुलिस के पास कोई केस होगा उसको वो कंट्रोल कर लेगी, ध्यान देगी, थोड़ा वक्त लग रहा होगा। या फिर सरकार के पास कोई केस होगा वो विचाराधीन होगा, कोई नियम कानून, हम लोग ऐसा होता है कि एक दिन में कोई चीज़ पास नहीं होता क्योंकि तो सरकार को लोअर हाउस और अपर हाउस दोनों में इसको सॉल्व करना पड़ता है, तब जाकर कोई भी लॉ पास होता है, उस तरह से होगा। Under consideration, he is struggling under the burden of his family. वो कैसा है भैया? वो स्ट्रगल कर रहा है, मतलब संघर्ष कर रहा है। किसके प्रेशर में? Under the burden of his family, अपने परिवार के दबाव में आकर बहुत वो संघर्ष कर रहा है। हो सकता है उसके परिवार में बहुत तकलीफ होगी, इस कारण से वो स्ट्रगल कर रहा है, मेहनत कर रहा है, मे बी आउट ऑफ जो भी हो, तो मतलब struggling under the burden of his family, अपने परिवार के मतलब, अ, कुछ परेशानियों के दबाव में आकर वो संघर्ष कर रहा है। These buildings are under consideration, construction sorry, ये जो बिल्डिंग है कैसे है भैया? अंडर कंस्ट्रक्शन है, मतलब बन रही है, उसके अंडर में है, माने कंस्ट्रक्शन मतलब बनावट के अधीन में है, मतलब वहाँ पर अभी भी बनने का काम चालू है, बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन का काम चालू है। कुछ इस सेंस में हम लोग बात करते हैं।
अब यहां पर बात करते हैं दोस्त फॉर, सिंस और फ्रॉम का। फॉर, सिंस और फ्रॉम का बात करेंगे दोस्त। इसमें क्या हो जाता है, हम लोग का फॉर का इस्तेमाल, सिंस का इस्तेमाल, फ्रॉम का इस्तेमाल, तीनों का इस्तेमाल हम लोग टाइम के लिए भी कर लेते हैं। फॉर का इस्तेमाल तो बहुत लार्ज स्केल पे होता है, सिंस का इस्तेमाल भी बहुत अच्छे से हम लोग करते हैं। एक एक करके हम लोग देखें तीनों के बारे में, तो फॉर का इस्तेमाल हम लोग कैसे करते हैं, इसके स्पेशल केस जैसे हम लोग करते हैं, कभी आपके लिए बात होता है दिस इज फॉर यू, यह आपके लिए है, तो हम लोग कैसे बोल सकते हैं this session is for you, यह सेशन किसके लिए है भैया, आप ही लोगों के लिए तो बन रहा है, आप लोग को अच्छा से पढ़ना है, तो this session is for you ऐसे करके बोलेंगे। Is this the train for Delhi, is this the train for Delhi, क्या यह जो ट्रेन है दिल्ली को जाएगी। हम लोग जाते हैं प्लेटफॉर्म पे, कभी-कभी ऐसा होता है कि हमको पता नहीं होता है, और या तो हम लोग बहुत जल्दी में होते हैं, भागते हुए पहुंचते हैं प्लेटफॉर्म पे और बिना इंक्वायरी में गए हुए, समय बहुत कम होता है, ट्रेन छूटने का टाइम होता है, तो हम लोग जाकर पूछते हैं भैया क्या ये ट्रेन वहाँ जाएगी, भैया ये ट्रेन लखनऊ जाएगी? हाँ, तो वो बोलता है कि हाँ ये जाएगी लखनऊ। अरे भैया लखनऊ नहीं गई, अगर इलाहाबाद हो गई तो फिर हम लोग फंस जाएंगे दोस्त। तो हम लोग जाकर कंफर्म करते हैं, तो is this the train for Delhi. He was imprison for life. Imprison for life मतलब आजीवन कारावास, इसको हम लोग लाइफ टाइम इंप्रिजनमेंट भी बोलते हैं, but here we have to use for for this, so we are writing like this. He was imprison for life, उसको जीवन भर के लिए कैद में डाल दिया गया। तो यहां पर फॉर का इस्तेमाल कैसे कर रहे हैं भैया, टाइम को इंडिकेट कर रहा है ना। I paid rupees hundred for the book, उस किताब के लिए मैंने कितना रुपया दिया, सौ रुपये दिए मैंने उसे, किस लिए, उस किताब के लिए। तो यहां पर हम लोग उस किताब के लिए सौ रुपये दिए। She is tall for her age, ये बहुत ही कमाल का सेंटेंस है दोस्त, बहुत ही मस्त सेंटेंस है। This is tall for her age, मतलब वह अपने उम्र से ज्यादा लंबी है। मान लेते हैं कोई कोई बच्चा को आप देखे होंगे जिसका उम्र आठ दस साल का होता है, बट उसकी हाइट पांच फीट से ऊपर होने लगती है। सोचिए आठ दस साल का बच्चा हाइट पांच फीट पार हो जाता है तो बच्चे की हाइट बहुत अधिक है। तो हम लोग क्या बोलते हैं, अरे यार इसका तो एज, इसका तो हाइट देखो तो अपने उम्र से बहुत बड़ा है। ऐसा हम लोग अक्सर अपने बुद्धिजीवियों को लेके भी करते हैं। कुछ बच्चे लोग छोटे होते हैं बट वो बहुत बड़ी बड़ी बात करते हैं, तो हम लोग क्या बोलते हैं, अरे यार ये तो एक बित्ता का बच्चा है, देखो तो चार बित्ता का बात करता है। मतलब इतना छोटा सा बच्चा और इतनी बड़ी बड़ी बातें, कुछ समथिंग लाइक दिस। तो he is tall for her age, वह अपने उम्र से ज्यादा लंबी है।
You have been preparing for the exam for a year. आप कैसे भैया? आप अपने एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप अपने एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं कब से? एक साल से। तो यहां पर कैसे बोल देंगे? You have been preparing for the exam for a year, एक साल से आप तैयार कर रहे हैं एग्जाम की। I have been teaching since 2017, हम लोग, मैं जो हूं 2017 से पढ़ा रहा हूं। अरे भैया मैं तो लिखा हूं भैया, ये मेरे लिए नहीं है, ये एक वाक्य है। He is suffering from fever. अब देखिए, अब यहां पर फ्रॉम का इस्तेमाल कैसे कर रहे हैं? सफरिंग फ्रॉम फीवर, वह बीमारी से ग्रसित है, पीड़ित है, बुखार से पीड़ित है। तो फ्रॉम का इस्तेमाल कैसे हो रहा है? उसके सिचुएशन को बता रहा है, उसकी स्थिति को बता रहा है। अरे भैया ये तो बीमार है। He make steel from iron. अब देखिए वो आयरन से स्टील बनाता है। स्टील कैसे बनता है? He make steel, we make steel. हम लोग आयरन बनाते हैं। कैसे बनाते हैं भैया? सॉरी, स्टील बनाते हैं। कैसे बनाते हैं? तो आयरन से बनाते हैं। हम लोग जो है स्टील को आयरन से बनाते हैं, रूप को परिवर्तित करते हैं दोस्त, from one section to another. यहां पर हमारा चेंज कर रहे हैं हम लोग, टाइम के लिए यहां लगाए। He has come from London. देखिए कैसे लिख रहे हैं, वह कहां से आया भैया? तो वह लंदन से आया है। He has come from London. Mangoes are falling from the tree. अब यहां पर देखिए आम जो है कहां से गिर रहे हैं? पेड़ से। Mangoes are falling from the tree. आम जो है कहां से गिर रहे हैं भैया? तो ये पेड़ से गिर रहे हैं, ऊपर से नीचे। ठीक है। These lines are from the Bible. यह जो पंक्तियां हैं बाइबल से ली गई हैं, मतलब सोर्स को भी इंडिकेट करता है। मतलब आपको यहां पर सोर्स बताया जा रहा है कि यह जो लाइनें हैं, कुछ कोट्स हैं, वो कोट्स कहां से ली गई हैं। अक्सर हम लोग रेफर करते हैं, जब भी हम लोग बात करते हैं तो कभी-कभी हम लोग को रेफर देना पड़ता है, भैया ये लाइनें उस वहाँ से ली गई हैं, ये लाइनें वहाँ से ली गई हैं, ये लाइनें वहाँ से ली गई हैं। I had a phone call from Ravi, मतलब मुझे रवि का फोन आया था। कब आया था भैया? जब आना था तब आया था, बट मुझे कॉल आया था। तो अभी देखिए फ्रॉम का इस्तेमाल हम लोग कैसे कर रहे हैं, देख रहे हैं हम लोग फ्रॉम का इस्तेमाल कैसे करते हैं, सोर्स के भी करने के लिए कर रहे हैं। स्पेशल केस में हम लोग ऐसा भी इस्तेमाल करते हैं, he comes from a poor family, वह एक गरीब परिवार से आता है। मतलब क्या, he belongs to a poor family, वह गरीब परिवार से बिलोंग करता है या उसी परिवार से आता है। तो हम लोग यहां पर दोनों तरीके से बोल सकते हैं। He comes from a poor family भी बोलेंगे, that is right. He belongs to a poor family, it is also right. दोनों तरीके से हम लोग इसको बोल सकते हैं।
तो इस तरह से दोस्त हम लोग अपना Prepositions का पूरा सेट तैयार कर रहे हैं। हम लोग का लगभग बहुत सारा Prepositions के बारे में हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। हमारे बहुत पिछले वीडियो में भी बहुत सारे Prepositions के बारे में हम लोग पढ़े हैं दोस्त। हम लोग अब कुछ प्रैक्टिस सेशंस पे काम करेंगे। अब बहुत सारा प्रैक्टिस भी करना है दोस्त, क्योंकि रूल्स पढ़ना और प्रैक्टिस करना दो अलग-अलग बातें हैं। रूल्स पढ़ना एक थियरी है और प्रैक्टिस करना एक प्रैक्टिकल है। आप जानते होंगे दुनिया में जितनी भी रिसर्च हुई हैं सब पहले प्रैक्टिकल हुई हैं, बाद में थियरी लिखी गई हैं। बट हम लोग यहाँ पर पहले दोस्त थोड़ा उल्टा काम किए हैं, पहले थियरी पढ़े हैं फिर प्रैक्टिकल करें हैं। ज़्यादातर ऐसा ही होता है दोस्त, पहले प्रैक्टिकल बाद में theory. Most of the time ऐसा ही होता है। हाँ, सम एक्सटेंट पे लोग पहले कर लेते हैं, ठीक है। तो हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे कुछ नए चीज़ों के साथ, Prepositions का नया हम लोग खेल खेलेंगे दोस्त। और आपसे उम्मीद करते हैं कि आप लोग के पास जो भी किताबें हों ज़रूर पढ़ें, घर में प्रैक्टिस ज़रूर करें। ग्रामर की जो भी बुकें होंगी, जो भी किताबें हैं आपके पास, ट्राई कीजिए, उसके एक्सरसाइज को बनाइए, प्रैक्टिस कीजिए। नहीं समझ में आता है बार बार देखिए, ट्राई कीजिए। उससे भी ज़्यादा दिक्कत है कमेंट बॉक्स में डालिए, जो प्रॉब्लम होगा दोस्त हम ट्राई करेंगे उसको सॉर्ट आउट करने का, ठीक है। तो अगले वीडियो में फिर मिलते हैं दोस्त, तब तक के लिए बाय दोस्त।